हाय प्यारे बच्चों, welcome to math with Rajesh. आपका अपने चैनल मैथ विद राजेश में आपका वेलकम करते हैं स्टूडेंट। मैं आज CHS and JNV Jawahar Navodaya Vidyalaya central Hindu school Jawahar Navodaya Vidyalaya class 9th के हिंदी के पोर्शन लेकर आया है और हिंदी में हम लोग पढ़ेंगे आज। क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों? आज हम लोग पढ़ेंगे संज्ञा। क्या पढ़ेंगे? संज्ञा। तो आज हम लोग संज्ञा डिस्कस करेंगे और ऐसा संज्ञा मैं आपको पढ़ाऊंगा कि आपको भूलने की जो बीमारी है, जो आप लोग रट कर याद करते हो, रटना नहीं है प्यारे बच्चों, समझना है, कंसेप्चुअल समझना है और हमेशा के लिए माइंड में बनेगा। बस कुछ तरीके हैं, माइनर पॉइंट को समझना है और ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ कि आप कभी पढ़े नहीं होंगे संज्ञा। तो चलिए मैं देर ना करते हुए संज्ञा को स्टार्ट करता हूँ। पहला हम लोग समझेंगे संज्ञा। इसका जो संज्ञा का जो शाब्दिक अर्थ होता है मेरे प्यारे बच्चे, संज्ञा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो संज्ञा का जो शाब्दिक अर्थ होता है, इसका जो अर्थ होता है वह होता है दुनिया के सब नाम। तो इस तरीके से इसका अर्थ क्या हो जाएगा? नाम। तो आपसे कोई पूछ लेगा अर्थ क्या होता है संज्ञा का, तो बताएंगे नाम। अब मैं देखूं तो किसके किसके नाम होते हैं, तो इसमें आ जाता है व्यक्ति, दूसरा क्या हो जाएगा? वस्तु, तीसरा क्या हो जाएगा? स्थान। एक और नाम होता है जो हमें दिखाई नहीं देता, इसको बोलते हैं भाव। तो मेरे प्यारे बच्चे, ये सारी चीज़ दिखाई देने वाली है। व्यक्ति में सारे नाम आ जाते हैं, जिसका मतलब सजीव बोल सकते हैं, सारे सजीव, या ऐसा बोल सकते हैं जो यूनिक हो, विशेष नाम हो, उसी को व्यक्ति में रखा जाता है। तो आपका एक आ जाता है, इसका मतलब इसमें क्या होंगे मेरे प्यारे बच्चे, तो ये दृश्य होता है, मतलब कि ये दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, ये हमें दिखाई देता है, विजिबल होता है, दृश्य, या बोल सकते हैं दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, दिखाई देने वाली चीज़ें हैं। एक होता है अभाव, सॉरी भाव, जो अदृश्य होता है मेरे प्यारे बच्चे। क्या होता है? अदृश्य होता है, मतलब ना दिखाई देने वाला, ना दिखाई देने वाला, ये दिखाई नहीं देता है, ये दिखाई नहीं देता है। जैसे मैं कहूँ व्यक्ति, तो जितने भी व्यक्ति के नाम हैं वो किस में आ जाएंगे? व्यक्तिवाचक में आ जाएंगे। मतलब कि जिसका भाव, अभी हम लोग इसको पढ़ेंगे भी, तो व्यक्ति का नाम होगा, वस्तु का नाम होगा, स्थान का नाम होगा। तो ये सब दिखाई देते हैं। जैसे मैं कहूँ आपके सामने एक नाम बोल रहा हूँ, राम, तो राम जिसका नाम होगा उसकी कोई आकार और आकृति बनेगी आपके माइंड में सुनते ही। आप कहेंगे राम का चेहरा ऐसा होगा या वैसा होगा। वस्तु को ही कि मेज बोल दिए तो मेज की कोई आकृति आपके बन रही है, मेज को आपको छू सकते हैं, देख सकते हैं। स्थान इलाहाबाद, इलाहाबाद आप देख सकते हैं, प्रयागराज देख सकते हैं, जो भी नाम अभी है। बड़ कहूँ मैं भाव, मैं आपसे कह दूँ भाव में क्या होगा, जैसे मैं कहूँ दुखी, आपसे मैं दुखी बोल दिया तो दुखी कोई दिखाई वाली चीज़ नहीं है, हम देख नहीं सकते हैं, ना उसे हम छू सकते हैं, आकृति कोई नहीं बनती है, इसका मतलब वो महसूस करने वाली चीज़ें हैं। तो किसमें आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चे, भाववाचक संज्ञा। भाव क्या है? जो अदृश्य हो, ना दिखाई देने वाला। अब मैं बढ़ता हूँ प्यारे बच्चे आगे। अब हम लोग समझेंगे संज्ञा के प्रकार। तो जैसे मैं लिखवा रहा हूँ, आप नोट्स बनाते जाइए। तो संज्ञा के प्रकार, अब हम लोग देखेंगे संज्ञा के प्रकार। तो संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार की। आपसे प्रश्न आएगा संज्ञा होते हैं दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के, पांच प्रकार के। तो पांच प्रकार के आप बताएंगे। अब आपका प्रश्न होगा कौन कौन से होंगे, तो मैं बताता हूँ कौन कौन से होंगे। देखिए, पहला होगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्या होगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरा होगा मेरे प्यारे बच्चे जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। देखिए वाचक मीन्स बताने वाला, इसका अर्थ होता है बताने वाला, ठीक है, इसका अर्थ होता है बताने वाला, ठीक है, इसका क्या अर्थ होता है? बताने वाला। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, बताने वाला, बात आने वाला नहीं, बताने वाला होता है, तो यहाँ हम इसको हटा देते हैं, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखेंगे, इसका अर्थ होता है व्यक्ति का ना अर्थ। देखिए संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा मतलब व्यक्ति को बताने का, व्यक्ति के बारे में कुछ बताएगा, तो इसको मैं समझूंगा। तीसरा क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे? तीसरा मैं नाम आपके सामने रखता हूँ। तीसरा नाम क्या रखता हूँ आपका? समूहवाचक संज्ञा। क्या आ जाएगा? समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। चौथा मेरे प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा? चौथा आपको सामने रख रहा हूँ, चौथा आ जाएगा क्या? द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा को मैं प्यारे बच्चों, द्रव्यवाचक संज्ञा को धातुवाचक भी बोल देते हैं। तो आप याद रखेंगे धातुवाचक भी बोल दिया जाता है। पांचवा होता है भाववाचक संज्ञा। क्या होता है? भाववाचक संज्ञा। क्या है प्यारे बच्चे? भाववाचक संज्ञा। तो आप देख चुके हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक को भाववाचक भी बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चे। और सॉरी सॉरी द्रव्यवाचक को धातुवाचक भी बोला जाता है। और पांचवा क्या है? भाववाचक संज्ञा। हमने आपको पढ़ाया कि ये सारी चीज़ें हमें दिखाई देने वाली चीज़ें हैं। ये जो संज्ञा होते हैं वो हमें दिखाई देते हैं, बट भाव चीज़ हमें दिखाई नहीं देता है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं। तो हमने समझाया यहाँ आपके सामने पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो आप हम लोग पहला टाइप का देख रहे हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा पढ़ने से आ रहे हैं तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम लोग देखेंगे क्या क्या होता है। व्यक्तिवाचक संज्ञा जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, बस ध्यान दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी मेरे प्यारे बच्चे। इसकी पॉइंट्स मैं समझाऊंगा, वो ध्यान देना है। यह एक चीज़ बात है आपको ध्यान रखना है, एक आप सूत्र बोल सकते हैं, इस सूत्र के द्वारा इसकी सारी कहानी या आप बोल सकते हैं ट्रिक, आप इसको ट्रिक बोल सकते हैं। इसके द्वारा हम व्यक्तिवाचक को आसानी से जातिवाचक दोनों को पहचान सकते हैं। बच्चों कंफ्यूजन कहाँ होता है? जातिवाचक में और व्यक्तिवाचक में। अभी मैं समझा रहा हूँ, जो लिखवाने जा रहा हूँ उसको ध्यान दीजिए। ये हमें दिखाई देता है, इसलिए ये दिखाई देता है तो हमारा ये बोल सकते हैं दृश्य है। प्लस यहाँ मैं जो लिखने जा रहा हूँ सदैव, सदैव एक वचन, ऑलवेज सिंगुलर पर्सन, एक वचन। तो आपके सामने सूत्र लिख दिया मैं। सदैव मतलब हमेशा एक वचन होगा, हमेशा क्या होगा? एक वचन होगा। तो आपके सामने ठीक आ गया। अब ये सारे बहुत सारे एग्जाम्पल आपके सामने मैं रख सकता हूँ कि व्यक्तिवाचक में कौन-कौन से लोग आ सकते हैं, जिसका आप बहुवचन बना सकते हैं, वो कभी जात, वो कभी व्यक्तिवाचक में नहीं रखा जा सकता। जैसे मैं एक आपके सामने एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जैसे मैं लिख देता हूँ पुस्तक। क्या बच्चों? पुस्तक। पुस्तक क्या है ये आपको कंफ्यूजन होगा, जातिवाचक में आएगा कि व्यक्तिवाचक में आएगा। तो मैं आपके सामने ये चीज़ें लिख रहा हूँ। पुस्तक का क्या होगा? बहुवचन बनाया जा सकता है, हाँ, पुस्तकें।
अगर मैं पुस्तकें बना दिया, इसका मतलब ये जातिवाचक में आ गया, मतलब जो पुस्तक है वो अब व्यक्तिवाचक में नहीं आएगा। जैसे ये जातिवाचक में आएगा, कॉमन नाउन में आएगा। इसका मतलब आप एक बात समझ गए हैं कि क्या समझ गए हैं, ये समझ गए हैं कि हम किसी जिसका बहुवचन बना सकते हैं, जिस शब्द को बहुवचन में बदला जा सकता है वो हमेशा जातिवाचक में रखा जाएगा, व्यक्तिवाचक में नहीं आएगा। अब व्यक्तिवाचक के क्या होंगे नाम, मैं कुछ उदाहरण दे रहा हूँ। जो विशेष अकेला हो, दुनिया में कोई ऐसा फेमस वस्तु हो जिसके जैसा कोई और नाम ना हो, तो सारे सारे स्थान नेम, सारे देश, सारे देश का नाम, चाहे वो भारत हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे चीन हो, चाहे कनाडा हो, चाहे यूएसए हो, ये सब किसमें आएंगे? व्यक्तिवाचक में। क्योंकि भारत का ये दिखाई देने वाली चीज़ है, स्थान में है और सदैव एक वचन में यूज हो गई, क्योंकि बहुवचन इसका नहीं बनाया जा सकता। जैसे भारत है तो भारते नहीं बोल सकते, मतलब बहुवचन नहीं बनाया जा सकता, इसीलिए ये सदैव एक वचन में रहेगा। तो जितने भी सारे देश के नाम हैं, सारे व्यक्ति के नाम, सारे व्यक्ति के नाम भी किस में आ जाएंगे, चाहे वो सजीव हो, चाहे वो सारे सजीव के नाम भी इसी में आ जाएंगे। तो सारे सजीव के नाम भी किस में कहलाएंगे, आपके व्यक्तिवाचक में आएंगे। नाम ध्यान देना, जाति नहीं। तो राम श्याम ना कुछ भी जो भी नाम है वो किस में आएंगे, जातिवाचक में आकर व्यक्तिवाचक में, सारे व्यक्तिवाचक में। इतना ही ध्यान देना, जिसका बहुवचन ना बनाया जाए, सदैव एक वचन में यूज हो। सारे जितने भी नदियों के नेम हैं, चाहे वो गंगा हो, चाहे व्यक्तिवाचक में, चाहे वो सारे नदियों का नाम, ठीक है, नदियों के नाम भी किस में आएंगे, जैसे हमने लिख दिया गंगा, यमुना, ठीक है, तुंगभद्रा, तुंगभद्रा, मतलब ये गंगा का क्या वचन बना सकते हैं, गंगई, गंगे नहीं लिख सकते। तो ये जब जा व्यक्तिवाचक में, यमुना व्यक्तिवाचक में, तुंगभद्रा व्यक्तिवाचक में, सारे नदियों के नाम व्यक्तिवाचक में। जैसे मैं आपसे पूछूं नदी क्या है बताओ, तो नदी सबके साथ यूज होता है। गंगा नदी, यमुना नदी, तुंगभद्रा नदी, सबके साथ कॉमन क्या आ रहा है? नदी, नदी, इसलिए ये कॉमन नाउन में नदी आ जाएगा। और मैंने समझाया पहचानने के लिए क्या कि नदी का बहुवचन नदियों, तो बहुवचन नदी का बन रहा है, इसलिए व्यक्तिवाचक में आएगा नहीं। क्या नहीं आएगा? नदी। किसमें आएगा? जातिवाचक। जब जातिवाचक में पढ़ूंगा तो सारे चीज़ बताऊंगा, तो आपको एक बात समझ में आ गई। जैसे मैं बोलूँ रामायण, रामायण, क्या कोई रामायण का बहुवचन बना सकता है? तो रामायण किसमें आएगा? व्यक्तिवाचक में। बताइए। राजस्थान, राजस्थान, राजस्थान अकेला है, दुनिया में अकेला है, मैं राजस्थान का बहुवचन बना सकता हूँ? नहीं बना सकता हूँ राजस्थान। इलाहाबाद, जितने भी नाम है, राज्य के नाम हो, ज़िले के नाम हो, गांव के नाम हो, सब किस में आ जाएंगे? व्यक्तिवाचक में। तो I hope आपको समझ में आया होगा मेरे प्यारे बच्चे, उम्मीद करता हूँ भैया समझ गए ना, समझ गए। अब हम लोग बढ़ते हैं, व्यक्तिवाचक पढ़ चुके हैं, अब जातिवाचक में पढ़ने जा रहे हैं। और जातिवाचक भी आपको ऐसे ही समझ में आएगा। जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। अब जातिवाचक संज्ञा समझिए, जातिवाचक संज्ञा कैसे करते हैं, तो जातिवाचक संज्ञा भी मैं आपको समझा रहा हूँ, बस ध्यान देना है। मैंने कहा है कि ये भी क्या होता है, दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, तो इसका भी मैं आपको सामने ट्रिक रख रहा हूँ, ट्रिक रख रहा हूँ, बस ध्यान देना है। ट्रिक क्या है या सूत्र रख रहा हूँ। सदैव इसमें क्या होता है, दृश्य, मतलब इसको को भी हम देख सकते हैं। क्या कर सकते हैं बच्चों? देख सकते हैं हम इसको, हम इसको देख सकते हैं, तो विजुअल है, दृश्य मतलब देख सकते हैं। प्लस अब दूसरी बात क्या होनी चाहिए, बहुवचन, बहुवचन, बहुवचन में होंगे सदैव किसमें प्रयोग होंगे? बहुवचन में प्रयोग होंगे। तीसरा ऑब्लिक करके अगर एक वचन है, एक वचन है, एक वचन को यदि बहुवचन बनाया जा सके, बहुवचन बनाया, अगर बनाया जा सकेगा तो वह भी किसमें कहलाएगा? जातिवाचक में। मीन्स अगर वह दिखाई देगा, ठीक है, एक बहुवचन सदैव बहुवचन में प्रयोग होगा। अगर कोई शब्द एक वचन में होता है उसे हम बहुवचन बनाया जा सके सकता है तो भी वह जातिवाचक में होगा। जैसे मैं एग्जाम्पल आपके सामने रखा था, क्या रखा था? पुस्तक। तो पुस्तक क्या है अभी दिखने में आपको, मैं आपके सामने पुस्तक लिख दिया।
पुस्तक तो कहेंगे एक वचन है, बट हमने लिखा है अगर एक वचन में कोई चीज़ लिखा है, अगर उसको हम बहुवचन, एक वचन को यदि बहुवचन में बनाए, बनाया जा सकेगा तो भी वह किस में आएगा, जातिवाचक। जैसे पुस्तक को हम बना सकते हैं पुस्तकें, ठीक है। तो और सारे एग्जाम्पल मैं देता हूँ। और जैसे मैं, हाँ, ये लड़की लिख दिया, सीता लिख दिया, आप बताइए कौन से इसमें आएंगे, कौन सा इसमें जातिवाचक है? तो आप कहेंगे लड़की। अब देखिए सीता भी लड़की है, रीता भी लड़की है, नेहा भी लड़की है, तो लड़की लड़की सभी में यूज हो रहा है, कॉमन यूज हो रहा है, तो कॉमन में आएगा। हमने कहा है जिसका बहुवचन बनाया जा सके, बताओ लड़की का बहुवचन बनाया सक-, जा सकता है? कहेंगे यस सर, लड़कियां, क्या लड़कियां। लेकिन कहो सीता का बहुवचन बनाओ तो सीते, सीताई नहीं, इसका मतलब ये, ये बताओ व्यक्तिवाचक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कितना आसानी से आप समझ पा रहे हैं। ये तो ये व्यक्तिवाचक है और यह लड़की जातिवाचक में आ जाएगी। लड़के, अब लड़का भी किस में आता है, जातिवाचक में। अब मैं कहूँ शहर किस में आएगा, तो जातिवाचक में शहरे बना सकते हैं। देश, कई देशों मिलकर, तो देश का भी बहुवचन बनाया जा सकता है। मतलब जो सब में साथ में आ, जैसे, आ, जैसे मैं राज्य और तो अब बच्चे हम लोग सीखेंगे, अब हम लोग सीखेंगे जातिवाचक। मैंने पढ़ लिया, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक सीख लिया है। अब हम लोग सीखेंगे किसको, द्रव्यवाचक को। क्या सीखेंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा को और क्या बोला जाता है, द्रव्यवाचक, या इसको धातुवाचक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, धातुवाचक भी इसको बोल दिया जाता है। इसको द्रव्यवाचक को धातुवाचक भी बोल दिया जाता है। अब हम लोग इसको समझेंगे, इतना आसान है, इसमें कुछ समझने लायक चीज़ें हैं नहीं। बस मैं एक तरीका लिख रहा हूँ, एक चीज़ें लिख रहा हूँ, बस उसको आप फॉलो कर लीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। अब वो क्या चीज़ें हैं, अब वो क्या हैं, अब मैं लिख देता हूँ पदार्थों के नाम।
पदार्थों के नाम। अब कहेंगे पदार्थों के नाम क्या? अब पदार्थ तो कई प्रकार के होते हैं, कुछ ठोस में होंगे, वो कुछ द्रव में भी होंगे। अब पदार्थों के नाम क्या है भैया, वो देख लीजिए, ठीक है। पदार्थों के नाम क्या है अब वो समझ लीजिए। पदार्थ के नाम में बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। अब देखिए पदार्थों के नाम, पदार्थों के नाम में सिंपल सा जितने इसलिए धातुवाचक आ जाता है, जितने को भी नाप तौल सकते हैं आप, जिसको नाप तौल सकते हैं वो इसमें आ जाएंगे, चाहे वो लिक्विड की फॉर्म में हो। पदार्थों के नाम में क्या आ जाएगा, धातु भी आ जाएगा, सारे धातु, सोना, जैसे धातु में कौन, सोना, चांदी, जितने भी धातु होते हैं, लोहा, सब इसी में आ जाएगा, और दूध, सब इसी में आ जाएगा, जिसको आप नाप तौल सकें। सबसे इसका अर्थ मैं समझा दूं, जिसको आप नाप तौल सकें किसमें आ जाएगा, द्रव्यवाचक या इसी को धातुवाचक बोला जाता है। तो बहुत आसान है, आप इस बात को समझ गए होंगे, इसमें कुछ रटने की चीज़ें नहीं है। अब हम लोग पढ़ते हैं अगला प्रकार, और अगला प्रकार क्या है, धातुवाचक भी समझ चुके हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे समूहवाचक। क्या? समूहवाचक। क्या पढ़ेंगे? समूहवाचक। अब समूहवाचक देख लेते हैं। समूहवाचक तो समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक। अब समूहवाचक संज्ञा में देखते हैं क्या है। समूहवाचक संज्ञा में देख लेते हैं हम लोग। अब समूहवाचक संज्ञा हम लोग पढ़ने जा रहे हैं तो समूहवाचक क्या होता है, एक समूह हो, एक समूह या इसमें क्या देता है। अब देखिए, समझिए ध्यान से, आप समझेंगे नहीं, आएगा नहीं। क्या क्या चीजें आती हैं। पहला आ जाएगा समुदाय, इसमें किसी समुदाय की बात होती है, समुदाय। दूसरा दल की बात होती है, तीसरा संगठन की बात होती है। तो इसमें संगठन जैसे समुदाय, दल, जितने भी दल हैं जिसमें ये निश्चित हो कि क्या हो। जैसे मैं बोलूं आपसे समिति, अब समिति हमें आपके सामने रख दिया तो आप समझ रहे हैं समिति में एक से अधिक लोग होंगे, एक से अधिक, एक से अधिक लोग हैं। समिति अकेले की तो होती नहीं है। जैसे बोल दूं मैं पंच, है ना, जैसे पंच क्या होते हैं, पांच लोगों के समूह को बोला जाता है। और जैसे मैं बोल दूं सेना, तो सेना भी एक लोगों की सेना होती नहीं है। पुलिस, सेना, ये सब क्या है, दल हैं, इसमें कोई एक लोगों की बात नहीं होती है, इसलिए किसमें आ जाएंगे, आपके समूहवाचक में आ जाएंगे। प्यारे बच्चों किसमें आ जाएंगे, समूहवाचक में आ जाएंगे, जिसमें आपको निश्चित हो कि एक से अधिक लोग हैं। जैसे मैं आपसे बोल दूं दो लड़ी, तो इसमें ये भी किसमें आ जाएगी, इसमें एक समुदाय की बात हो रही है। माला, माला तो अकेले की होती नहीं है, तो आप इसमें समझ जाइए ये फूलों की माला, फूलों की माला में भी क्या होगा, वो समुदाय कई लोगों का समूह है। तो आप समझ गए होंगे ये भी चीज़ें। मैं आपको अब बता रहा हूँ आखिरी जिसको बोलते हैं भाववाचक। तो भाववाचक भी समझ लेते हैं, भाववाचक संज्ञा। और मैं कल आपके सामने इसी में क्वेश्चन भी लेकर आ जाऊंगा, तो आपका क्वेश्चन भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। भाववाचक संज्ञा में भाव क्या होता है, भाव के नाम को। अब जो भाव के नाम को बोले तो मैंने पहले इसकी पहचान बताई थी, और वो पहचान क्या थी वो मैं पहचान बता देता हूँ। मतलब जो सबसे आसान है, नाम पढ़ते ही माइंड में जिसका चित्र ना बने, ये अदृश्य चीज होती है। क्या होती है, अदृश्य होती है, मीन्स ना दिखाई देने वाली चीज होती है। ये क्या होती है, ना दिखाई देने वाली चीजें होती है। अब ना दिखाई देने वाली, ना दिखाई देने वाली, ना आकार होता है। तो बात समझ में आई, जिसका आकार और आकृति नहीं होती है, जिसको हम सुनते ही नाम चित्र हमारे माइंड में ना बने। जैसे मैं एग्जाम्पल आपको समझा रहा हूँ, आप जैसे भाववाचक में क्या क्या आएगा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में जैसे मैं आपके सामने रख दिया करुणा, मानवता, अब देखिए अभी कुछ चीज़ें और, दुख, खुशी। अब बताइए करुणा कोई दिखाई देने वाली चीज़ है? क्या मानवता दिखाई देती है? मानवता का कोई आकार होता है, कोई आकृति होती है? क्या आप उसको छू सकते हैं? क्या आप उसको छू पाएंगे? तो छू तो नहीं पाएंगे। क्या उसको आप छू पाएंगे? छू नहीं पाएंगे, नहीं पाएंगे, छू नहीं पाएंगे और उसे देख नहीं पाएंगे। क्या दुख कोई दिखाई देने वाली चीज़ है? बस हम लोग उसको अपने प्रकट कर सकते हैं, बातों से बता सकते हैं, बट उसका कोई आकार आकृति बनाकर नहीं बता सकते कि हम दुख को पकड़ लें, उसका कोई गोलाकार है, त्रिभुजाकार है या लंबा लंबा है, क्या हम इसको दुख को बता सकते हैं? नहीं बता सकते। वैसे खुशी नहीं बता सकते। इसीलिए बोला जाता है ये सारी चीज़ क्या हैं? अदृश्य हैं। इसलिए भाववाचक संज्ञा जिसको पढ़ते ही आपके माइंड में उसका चित्र ना बने, ना आकृति बने, तो वो क्या आ जाएगा? भाववाचक में आ जाएगा। ये माइंड में आप हमेशा याद रखेंगे। जैसे मैं आपसे कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे मैं कहूँ मिठाई और मिठास, कुछ शब्द बनाए जाते हैं। अब बताइए मिठाई और मिठास। अब मिठाई तो हमें दिखाई देती है, ये दिखाई देने वाली चीज़ है, इसका कुछ आकार आकृति होता है, ठीक है। क्या ये मिठास दिखाई देती है? ये इसी शब्द से बना हुआ है? नहीं, ये नहीं दिखाई देती, इसलिए ये किस में आ जाएगा? मिठाई किस में आ जाएगा? द्रव्यवाचक में, ठीक है ना, द्रव्यवाचक में आएगा नहीं, ये किस में आएगा? जातिवाचक में, जो कि मिठाइयाँ बहुवचन बना सकते हैं। मिठास, बताइए मिठास तो दिखाई नहीं देती, इसलिए ये भाववाचक में आएगी, इसको भाववाचक में रखेंगे, भाववाचक संज्ञा में रखेंगे। तो आपके हाथ में ये समझ में आ गई है। जब मैं आपको सामने क्वेश्चन लेकर आऊँगा प्यारे बच्चे, मेरी गारंटी है आप इसको अच्छे से कर पाएंगे। तो कहीं इंतज़ार रहना चाहिए। ये फर्स्ट वीडियो संज्ञा पे है, मैंने संज्ञा आपको ख़त्म कर दी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.